नमस्कार दोस्तों, मैं Jyoti Singh और आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ अपने बहुत ही प्रिय ग्रंथ के बारे में, जो कि मेरे दिल के बहुत करीब है, जिसे मैं बहुत प्यार करती हूँ और मैंने बहुत बार उसको पढ़ा, कम से कम पाँच बार छः बार मैंने उसको पढ़ा, तब जाके वो मुझे थोड़ा बहुत समझ में आया। आप बोलेंगे थोड़ा बहुत समझ में आया तो फिर आप मुझे क्यों बता रहे हो? मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आपको इंस्पिरेशन मिले और आप भी उस पुस्तक को पढ़ें। दोस्तों, अगर आप आध्यात्म के बारे में कुछ पुस्तकों की बात करें तो मैं बोलूँगी भगवत गीता, श्रीमद् भागवतम और योग वासिष्ठ, ये मेरे दिल के बहुत करीब हैं। और श्री श्री परमहंस योगानंद जी का संपूर्ण लिटरेचर जितना भी उन्होंने लिखा हुआ है वो सब जो है मेरे दिल के बहुत करीब है। स्वामी विवेकानंद जी का भी लिटरेचर जिसको कि मैं पढ़ती रहती हूँ और योग वासिष्ठ से भी मैं बहुत प्रभावित हूँ। आज मैं आपके सामने योग वासिष्ठ की कुछ चीज़ों को लेकर के आई हूँ। योग वासिष्ठ की पहले विशेषताओं को आप समझिए। दोस्तों, जो बातें इस योग वासिष्ठ के ग्रंथ में हैं वो और ग्रंथों में भी मिलेंगी, लेकिन जो इसमें नहीं है वो कहीं नहीं मिलेंगी। विद्वान लोग योग वासिष्ठ को सब विज्ञान शास्त्रों का कोश कहते हैं। विज्ञान विद्वान लोग योग वासिष्ठ को सभी विज्ञान शास्त्रों का कोश कहते हैं, खजाना कहते हैं। मतलब कि जो ज्ञान योग वासिष्ठ में नहीं है वो आपको कहीं नहीं मिलेगा, और जो ज्ञान आपको योग वासिष्ठ में मिलेगा वो आपको अन्य जगहों पर भी मिलेगा। दूसरी चीज जो मुझे इसकी विशेषता में समझ में आई है दोस्तों, वो यह है कि मोक्ष प्राप्ति के लिए इस ग्रंथ का श्रवण, मनन और निधिध्यासन कर लेने पर तप, ध्यान, जप आदि किसी साधन की आवश्यकता नहीं रहती। दोस्तों, आज हम सभी मैगी नूडल्स के ज़माने में हैं। हम चाहते हैं कि फास्ट ट्रैक पे हमें आध्यात्मिक ज्ञान भी मिले, तो उसके लिए मैं बोलूँगी आप योग वासिष्ठ का अध्ययन करें, क्योंकि अब सोचो मोक्ष प्राप्ति यह तो एक बहुत ही उच्च लेवल है। मोक्ष प्राप्ति के लेवल पर भी आप योग वासिष्ठ के अध्ययन से पहुंच सकते हैं, क्योंकि योग वासिष्ठ को अगर आप सुनते हैं, अगर आप उसको मनन करते हैं, उस पर चिंतन करते हैं, और अगर आप निधि ध्यान, आप प्रतिदिन उस पर ध्यान लगाते हैं, आप उस पे जो है अपने विचारों को आप स्टेबल करते हैं और उसके सिद्धांतों पर अपने जीवन को, जीवन में उन सिद्धांतों को आप लाने की कोशिश करते हैं, जब आप तप कर, तो फिर उससे क्या होता है दोस्तों, अलग से आपको तप, ध्यान और जप आदि किसी भी साधन की आवश्यकता नहीं पड़ती है।
योग वासिष्ठ एक ऐसी चीज है दोस्तों, आपका बहुत सारा खर्चा भी बच जाएगा योग वासिष्ठ पढ़ने पे। आप उसको पढ़ के देखो, इंसान का क्या है, हम बहुत सारे पैसे खर्च करते हैं, लेकिन दोस्तों पता है हमारी जो मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं वो बहुत कम होती हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं। ज़्यादातर पैसा हम फालतू चीज़ों में खर्च करते हैं। वो फालतू चीज़ों का ऐसा रियलाइजेशन आपको योग वासिष्ठ देगा कि मैं बोलती हूँ कि आपका फालतू का दोस्तों कम से कम 50% खर्चा तो कम हो जाएगा। इसलिए आपको योग वासिष्ठ का अध्ययन करना चाहिए। दूसरी बात, योग वासिष्ठ की खासियत क्या है कि यह ग्रंथ सब दुखों का क्षय करने वाला, बुद्धि को अत्यंत आश्वासन देने वाला और महाआनंद प्राप्ति की अवस्था को प्राप्त कराने वाला ग्रंथ है। यह ग्रंथ जो है वह सब दुखों का क्षय करता है, बुद्धि को अत्यंत आश्वासन देता है और महाआनंद की प्राप्ति का एकमेव साधन है दोस्तों। क्योंकि मैं आपको बोल रही हूँ, जब मैं इस ग्रंथ को पढ़ती हूँ ना, फिर मैं ना किसी से बात करना चाहती हूँ, मतलब मैं एक अलग ही उच्च अवस्था में रहती हूँ। और आप बोलेंगे आपको योग वासिष्ठ के बारे में कैसे पता चला, तो मैं वो भी स्टोरी आपको बताती हूँ। मैं गई थी आज के चार साल पहले हरिद्वार। हरिद्वार में शांति कुंज हरिद्वार में टेन डेज़ का एक गायत्री अनुष्ठान था जिसमें कि मंत्र जाप वगैरह चलता है और ध्यान साधना चलती है। मैं उसको अटेंड की, मेरे माता जी भाई साहब तीनों लोग हम लोग गए थे। और वहाँ पे एक स्वामी जी से हमारी मुलाकात ट्रेन में हुई थी और उस स्वामी जी का आश्रम भी शांति कुंज हरिद्वार के बगल में ही था और सप्तऋषि घाट के पास में। वहाँ पर मैं गई मेरी माता जी के साथ में और वहाँ पे मुझे एक वृद्ध महिला जो कि बाल ब्रह्मचारिणी थी वो मुझे मिली, जिनकी उम्र ऑलमोस्ट 98 इयर्स थी और वो योग वासिष्ठ का अध्ययन कर रही थी। फिर मैंने बोला माता जी आप क्या पढ़ रही हैं? तो उन्होंने बेटा ये उन्होंने बोला बेटा यह योग वासिष्ठ है, ये बहुत अच्छा ग्रंथ है, इसको तुम जरूर पढ़ना। और मुझे भी पढ़ने का कीड़ा तो है ही। फिर तो मैं आई तो योग वासिष्ठ को मैंने ढूंढना शुरू किया। तो मैंने सबसे पहले गीता प्रेस से योग वासिष्ठ मंगवाई, तो गीता प्रेस की पढ़ी, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया। पहली बार में मुझे कुछ समझ में नहीं आया। अब आप बोलेंगे समझ में नहीं आया, फिर तुमने क्या किया? तो मैंने उस पुस्तक को रख दी। मुझे लगा भाषा बड़ी क्लिष्ट है, गीता प्रेस की सारी पुस्तकें बहुत अच्छी हैं, योग वासिष्ठ समझ में नहीं तो उसमें गीता प्रेस की गलती नहीं है, मेरी बुद्धि छोटी थी, पहली बार में योग वासिष्ठ समझ में नहीं आता, ये बात मुझे <laughs> बाद में पता चली। फिर मैंने उस पुस्तक को रख दी। फिर मैंने सोचा कोई दूसरा राइटर ढूंढते हैं, तो जयदयाल गोयंका जी की जो पुस्तक है वो मैंने फर्च आउट की और मुझे पता चला, मैंने फाइंड आउट किया कि योग वासिष्ठ के बारे में और किसी ने टीका लिखी है क्या, तो जयदयाल गोयंका जी की पुस्तक को मैंने लिया, तो उन्होंने बड़ा थोड़ा ईजी फॉर्मेट में लिखा था, वो मुझे भा गई दोस्तों और मुझे समझ में भी आ गई। फिर मैंने उसको पूरा पढ़ा, एक राउंड, फिर मैंने दो राउंड पढ़ा, तीन राउंड पढ़ा, चार राउंड पढ़ा, पांच राउंड तो मैंने उसको पढ़ लिया है और छठा राउंड शुरू करने वाली हूँ। इसीलिए मैंने आपके साथ ये वीडियो शूट किया है, क्योंकि इस वीडियो को शूट किया तो मैं उसको पक्का पढ़ने वाली हूँ, ये बात तो है। नेक्स्ट चीज़, योग वासिष्ठ के बारे में दोस्तों हम समझते हैं, जो इस ग्रंथ का योग वासिष्ठ का नित्य श्रवण करता है, उस प्रकाशमयी बुद्धि वाले को बोध से भी परे का बोध हो जाता है, इसमें कुछ भी संशय नहीं है। मतलब कि जो इस ग्रंथ को प्रतिदिन सुनता है, उस व्यक्ति की बुद्धि जो है वो बहुत ही ज़्यादा परिष्कृत होती है और उसे बहुत कुछ ज्ञान ऑटोमेटिक हो जाता है। और दोस्तों योग वासिष्ठ को समझने के लिए मैं आपको एक और मीडियम बताती हूँ, स्वामी अनुभवानंद सरस्वती जी। टाइप स्वामी अनुभवानंद सरस्वती योग वासिष्ठ इन हिंदी और English, whatever language you wish, okay, on YouTube you will find a lot of lectures by him. I have heard a lot of lectures by him. मुझे योग वासिष्ठ को समझने में स्वामी अनुभवानंद सरस्वती जी का डिस्कोर्स बहुत मदद किया और मैं उनकी बहुत बहुत आभारी हूँ। स्वामी जी आपको शत शत नमन और प्रणाम। और हाँ, वो डेली सुबह शाम लेक्चर लेते भी है, तो जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं उसमें एंटर कर लेती हूँ। नेक्स्ट थिंग दोस्तों, जो योग वासिष्ठ हमें सिखाता है वो यह है कि युक्ति युक्त बात तो बालक के भी मन को, अगर बालक भी आपको बोलता है, कोई छोटा बच्चा भी अगर आपको युक्त युक्त बात बोलता है तो आपको मान लेनी चाहिए, लेकिन युक्ति से च्युत बात को तृण के समान त्याग देना चाहिए, चाहे वह ब्रह्मा जी ने ही क्यों ना कही हो। मतलब अगर सही बात है, अगर वह मौलिक सिद्धांतों पर आधारित है, सत्य है, तो बच्चा भी अगर बोलता है और वह लोगों के लिए भले के लिए है तो हमें मान लेनी चाहिए। लेकिन ऐसी कोई बात जो गलत हो, जो आध्यात्मिक सिद्धांतों पर भी फिट ना बैठती हो और जिसका परिणाम बुरा हो, वो कोई भी बोले, कितना भी बड़ा बोले, वो ब्रह्मा जी ऐसा नहीं बोलेंगे, बट ये एक राइटर का कहने का तरीका है कि उसे कितना भी बड़ा व्यक्ति बोले, उस बात को हमें नहीं माननी चाहिए। धन्यवाद। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं बहुत सून आपके साथ मिलूंगी योग वासिष्ठ के एक और चैप्टर को लेकर, क्योंकि ये मेरा बहुत फेवरेट ग्रंथ है। मैं तो आपसे शेयर करने जा रही हूँ और मैं आपके ओपिनियंस को भी पूछूंगी और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि योग वासिष्ठ को आप दैनिक जीवन में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। Take care, bye bye. Again I will meet with you in next video very soon.